Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को ये बहुत ही आसान से स्वेटर डिजाइन बताने वाली हूँ। जैसा कि आप देख पा रही हैं, यहाँ पे मैंने सैंपल के लिए थोड़े से बना करके रख लिए हैं और आप इस डिज़ाइन को जो है मोजे वगैरह में बना सकती हैं, मफलर में बना सकती हैं। यहाँ पे मैंने एक कलर के ऊन में बनाया है इसे। तो देखिए सामने से कुछ इस तरीके से नज़र आएगा और बैक साइड से पीछे तरफ से इस तरीके से नज़र आएगा। उलझन बिल्कुल भी नहीं है, तो आप इसे छोटे बेबीज़ के भी मोजे वगैरह में बना सकती हैं, उसे पहनाने में ज़रा से भी तकलीफ़ नहीं होगा। तो चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने कुछ फंदे जो है निकाल लिए हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी स्टार्टिंग से कि कैसे बनेगा ये डिज़ाइन। इसमें ज़्यादा फंदे गिनने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस दो फंदे का पैटर्न बनेगा ये। तो आप पहले फंदे स्किप कर लीजिए, उसके बाद फिर इस तरीके से ऊन को जो है अपने तरफ लाइए और ये दो फंदे इस तरीके से सीधे बीनेंगे। देखिए ऊन को अपनी ओर लाएंगे और दो फंदे ऊन अपने तरफ ही रहेगा और इस तरीके से दो फंदे बीनेंगे, एक और ये दो, दो फंदे बीन लेंगे। ये जो जाली वाला फंदा है, ये एक्स्ट्रा जो फंदा है, इसे इस तरीके से सिलाई में लेंगे और इसी टाइम पे इसे हमें घटा देना है। देखिए इसके ऊपर से ला करके इसे छोड़ देना है। फिर से ऊन को अपनी ओर लाएंगे और फिर दो फंदा बीनेंगे, एक और ये दो, दो फंदे बीनेंगे इस तरीके से सीधे। उसके बाद जो ये वाला जाली वाला फंदा आप देख रही हैं, इसे हमें इस तरीके से ला करके इसके ऊपर से छोड़ देना है। वापस से हमें इस तरीके से उनको अपनी ओर लाएंगे और दो फंदे सीधे बीनेंगे। देखिए जैसा कि आप देख पा रही हैं, दो दो फंदे का पैटर्न है ये और यहाँ पे एक्स्ट्रा फंदे एक भी नहीं बन रहे हैं, क्योंकि जो भी हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा फंदे बनाए हैं तो वो अभी इसी टाइम पे घट जा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से दो फंदे बनाएंगे और ये इस वाले फंदे को ला करके इसके ऊपर से हमें छोड़ देना है, अभी ही इसे घटा लेना है। देखिए वापस से दो फंदे सीधे और ये जाली वाले फंदे को हमें इसके ऊपर से ला के छोड़ देना है। उनको अपनी ओर लाएंगी और फिर सीधे बनाएंगे तो इसे जाली बन जाएगा और एक्स्ट्रा फंदे भी बन जाएंगे। इस तरीके से उस ऊपर से ला करके छोड़ देना है। देखिए इसी तरीके से आपको जो है पूरी रॉ कंटिन्यू कर लेना है, आपने जितने भी फंदे बनाने हैं। देखिए इस तरीके से ला करके और छोड़ देना है। फिर उनको अपनी ओर लाइए, वापस से दो फंदे सीधे बीन लीजिए और ये हो गया इस तरीके से। फिर एक फंदा सीधा, ये हो गया। पूरी रो आपको इसी तरीके से बीन करके पूरा कर लेना है। उसके बाद हम आ जाते हैं बैक साइड में। तो बैक साइड में हमें सभी फंदे इस तरीके से उल्टे उल्टे बीन लेंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई भी फंदे एक्स्ट्रा नहीं है, तो हमें सभी फंदे उल्टे ही बीन करके कंप्लीट कर लेना है।
तो ये हो गया कंप्लीट। देखिए बैक साइड से इस तरीके से नज़र आएगा और फ्रंट साइड से कुछ इस तरीके से नज़र आने वाला है। अब जो है हमें वापस से क्या करना है, जैसा कि हमने बताया है आपको कि फर्स्ट रो फर्स्ट फंदे को स्किप कर लीजिए, पहले फंदे को उतार लीजिए, उनको अपनी ओर लाइए और दो फंदे सीधे बिनिए। सेकेंड थर्ड रो में भी हमें इसी तरीके से करना है। सेकेंड रो बैक साइड से हमने उल्टा उल्टा बीन लिया, थर्ड रो में वापस से हमें उसी पैटर्न को रिपीट करेंगे, जैसे कि उनको अपनी ओर लाएंगे और दो फंदे सीधे बीनेंगे और फिर इस वाले फंदे को ऊपर से ला करके ऐसे छोड़ देना है। फिर वापस से उनको अपनी ओर लाना है और ये दो फंदे सीधे बीनने हैं और फिर इसके ऊपर से इसे ला करके हमें छोड़ देना है। देखिए वापस से उनको अपनी ओर लाना है, दो फंदे सीधे, इस वाले फंदे को हमें जो हमने एक्स्ट्रा फंदे बनाए हैं इसे हमें ला करके बस ऐसे छोड़ देना है। देखिए फ्रेंड्स इसी तरीके से आप बनाते जाएंगी तो ये पूरा डिजाइन जो है बन करके तैयार हो जाएगा। ऊन को अपनी ओर ला करके फिर दो फंदे सीधे बीनेंगे, फिर इसको इसके इसी टाइम पे ऊपर से ला करके घटा देना है। देखिए ये हो गया। अब हमें पूरी रो जो है बैक साइड से पीछे तरफ से हमें सभी फंदे उल्टे उल्टे बीन करके कंप्लीट कर लेना है, पूरे कर लेना है कुछ इस तरीके से। देखिए पूरा कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स इस तरीके से जब आप बना लेंगी तो आपको नज़र आने वाला है दो रो जो आप कंप्लीट कर लेंगी तो ये देखिए इस तरीके से आपका ये पैटर्न नज़र आने वाला है। अब जो है ये बबल बनाने को मैं बता देती हूँ। जैसे कि ये रो कंप्लीट हो गया है तो अब इसके ऊपर ही आपको बबल बनाना है। तो उसके लिए क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ। तो इस तरीके से पहले फंदे स्किप कर लीजिए, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको जहाँ पे भी बबल बनाना है, जैसे इस फंदे में बनाना है तो इस वाले फंदे को हमें एक फंदों में, जैसे एक फंदा है इसमें हमें तीन फंदे बनाने हैं, उनको अपनी ओर लाएंगे, वापस से हमें इसी वाले फंदे में इस तरीके से बना लेना है, फिर इसे छोड़ देंगे। तो देखिए एक फंदों में तीन फंदा बना, वापस इसे हमें इसी टाइम पे क्या करना है, उन सिलाई पलट लेना है और ये तीन फंदे उल्टे बीनने हैं, वन टू एंड थ्री। यहाँ पे थ्री फंदे उल्टे बीन लेंगे, फिर उनको वापस से सिलाई को ऐसे पलटेंगे और ये तीन फंदे को हमें इस तरीके से डबल ऊन लपेट के घटा लेंगे। देखिए देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें घटा लेना है तीन फंदे को और फिर उनको अपनी ओर लाएंगे और एक फंदा जो है यहाँ पे उल्टा बीन लेंगे, फिर उनको पीछे करेंगे इस तरीके से। तो ये बबल बन करके तैयार हो जाएगा। ये छोटा सा बबल मैंने बनाया है तीन फंदों का, आप चाहे तो फाइव फंदे का, एट फंदे का बना सकती हैं। बबल के लिए मैंने बहुत सारे डिजाइन जो है अपलोड कर रखे हैं, तो आप मेरे चैनल पे जाके विजिट कर सकती हैं। तो देखिए वापस से आपको जितने फंदे गैप देने हैं, जैसे तीन फंदे गैप देने तो तीन फंदे गैप दे दीजिए, फिर वापस से एक फंदों में तीन फंदा बना लेंगे। आपको जहाँ पे भी इस डिजाइन को बनाना है बबल को, आप वहाँ पे इसे बना सकती हैं। पीछे तरफ से इन तीनों फंदों को बीन लेना है इस तरीके से उल्टे उल्टे, और फिर हमें आ जाना है वापस वा-, सामने की तरफ। और ये जो है तीन फंदे जो एक साथ ही घटाना है, इसलिए हमें दो बार डबल ऊन को इस तरीके से लपेटेंगे और निकालेंगे। देखिए इस तरीके से निकाल लेंगे। फिर ऊन को अपनी ओर करके एक बार ज़रूर उल्टा फंदा बीनिएगा ताकि सारे जो है डिजाइन जो है आगे आ जाए। इसी तरीके से आप जो है कंप्लीट कर लीजिएगा बना करके, आपको जहाँ पे भी बनाना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से, तो इसी तरीके से आप बनाते जाइएगा तो ये बहुत ही प्यारा सा डिजाइन जो है बन करके तैयार हो जाएगा, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर सैंपल के तौर पे बना करके बताए हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को डिजाइन और ये वीडियो पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thanks for watching my video. Thank you.